हेलो एवरीवन, आज हम बनाते हैं कच्चे आम की खट्टी मीठी लौंजी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए, आजकल तो आम बहुत मिलने लगा है तो देखिए जिसके लिए कच्चा आम ले लेंगे, आप कोई सा भी आम ले सकते हैं। और आम को अच्छे तरीके से हम छील लेते हैं। आप चाहे तो छिलका सहित भी बना सकते हैं, छील के बनाए तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। और यहाँ देखिए आम को हम छील लिए हैं तो अच्छे से धोकर पोंछ लें और उसके बाद हम चाकू की मदद से इस तरीके से पीसेस पीसेस काट लेंगे। आप चाहे तो बीज सहित भी काट सकते हैं, लेकिन ये बीज बहुत सख्त था, इसीलिए हमने ये बीज को हटा दिया है और इसे हम काट लेते हैं। आप चाहे तो स्क्वायर में या लंबाई में जैसे भी आपका मन करे उस तरीके से शेप में काट लें। और मैंने ये स्क्वायर शेप का छोटे छोटे पीसेस काट लिए हैं। तो इसी तरीके से हम सारे आम को काट लेते हैं। और काटने समय ही आम को थोड़ा चख लेंगे कि एक ज़्यादा खट्टी है या मीठी आम है तो उस हिसाब से गुड़ या चीनी डालेंगे। और यहाँ देखिए कितना अच्छा ये आम कट चुका है तो दूसरा आम को भी काट लेते हैं। और यहाँ देखिए एक साइज़ का पूरा पीसेस हमारा बन चुका है। तो चलिए अब इसे हम साइड में रख देते हैं और कुछ मसाले तब तक तैयार कर लेते हैं। तो मसाले के लिए हम लेंगे आधा छोटी चम्मच सौंफ, आधा छोटी चम्मच कलौंजी और आधा छोटी चम्मच अजवाइन और आधा छोटी चम्मच मेथी लेंगे। इस मसाले से देखिएगा टेस्ट कितना अच्छा आने वाला है। तो फिर एक कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें दो चम्मच बस तेल डालेंगे। तेल इस रेसिपी में ज़्यादा नहीं लगता है, कम तेल ही डालें। और एक तेज़पत्ता डाल देंगे और दो सूखी हुई लाल मिर्च। और तेज़पत्ता और लाल मिर्च को अच्छे तरीके से तेल में पहले भून लेंगे। और देखिए मिर्ची का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है तो फिर जो भी हम मसाले रखे हैं उसे इसमें डाल देते हैं। इसे पाँच फोड़न भी बोलते हैं। अगर आपके पास मिक्स पाँच फोड़न होगा तो वो भी डाल सकते हैं। और इस मसाले को भी अच्छे से तेल में भून लेते हैं। और भुनने के बाद जो हमने आम को काट कर रखा है उसे डाल देंगे। और डालकर इसे चलाते हुए लगभग दो से तीन मिनट तक इसे हम भुनेंगे। और फ्लेम को मीडियम रखेंगे। और इसे हम ढक के दो मिनट के लिए भून लेते हैं। और यहाँ देखिए दो मिनट के बाद कितना अच्छा दिख रहा है। तो चलिए कुछ देर के लिए और इसे हम भून लेते हैं। और देख सकते हैं इसका कलर भी थोड़ा चेंज होने लगा है। तो बस अब ज़्यादा इसे नहीं भुनेंगे। तो चलिए अब कुछ मसाले इसमें डालते हैं। तो जिसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटी चम्मच नमक। और नमक हल्दी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए इसे भुनेंगे। लगभग तीन से चार मिनट और हम इसे ढकते हुए भुनेंगे।
और देखिएगा इतना ही मसाले के साथ कितना अच्छा ये बनने वाली है। और अभी तो मौसम में आम कितना अच्छा अच्छा मिल रहा है, तो आप चलिए इस रेसिपी को बनाइएगा। और यहाँ देखिए आम को अच्छे से भून लिए हैं। उसके बाद हम डालेंगे इसमें तीन से चार चम्मच चीनी डालेंगे। आपका आम जितना भी खट्टा हो उस हिसाब से आप चीनी डालिए। और चीनी को एक बार मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद देखिए ये आधा के जी आम था तो उसमें हम लगभग 200 ग्राम चीनी और 200 ग्राम जितना गुड़ डालेंगे। आम मीडियम खट्टा में था तो इसी हिसाब से इसमें डालेंगे। आप चाहे तो पूरा गुड़ में या पूरा चीनी में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर आधा गुड़ और आधा चीनी का यूज़ कर रही हूँ। तो इसी तरीके से आपका आम जितना भी खट्टा हो उस हिसाब से यूज़ करें। और आधा कप इसमें पानी डाल देंगे। पानी डालने से देखिएगा गुड़ बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगा। तो इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। और देख सकते हैं गुड़ कितना अच्छा मेल्ट होने लगा है। तो फिर आधा छोटी चम्मच इसमें काश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। इससे टेस्ट और कलर दोनों अच्छा आएगा। और ये मिर्ची से ज़्यादा तीखा भी नहीं बनेगा और कलर भी देखिएगा कितना मस्त आने वाला है। तो इसी तरीके से देखिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद ढक कर इसे 10 से 15 मिनट तक अच्छे से एकदम लो फ्लेम पर इसे पकाएँगे। और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे और चेक करते रहेंगे कि ये पका है कि नहीं। और देखिए इसे मिक्स कर देते हैं और गुड़ भी देखिए कितना अच्छा मेल्ट हो गया है और कितना अच्छा कलर भी आने लगा है। तो मिक्स करने के बाद फिर से हम इसे तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे ढककर। और देख सकते हैं लगभग फिफ्टी परसेंट तक कुक हो गया है और इसका कलर भी देखिए पूरा कितना चेंज हो गया है और फिफ्टी परसेंट ये पका हुआ भी दिख रहा है। तो इसी तरीके से बीच-बीच में चेक भी करते रहेंगे कि ये पका है कि नहीं। और देख सकते हैं इसे पकने में अभी लगभग थोड़ा सा कसर और बाकी है। तो अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं और फिर से ढक कर लगाकर इसे हम एकदम फ्लेम को लो ही रखेंगे ताकि ये पूरा चाशनी सूखेगा भी नहीं और अच्छे से पक भी जाएगा। और यहाँ देखिए फ्रेंड पाँच से सात मिनट के बाद फिर से देखिए कितना अच्छा ये कलर भी चेंज हो गया है और आम पूरा पारदर्शी हो गया है। उस समय जब हम पकाने के लिए डाले थे आम को तो उस समय कलर कैसा था और अभी कैसा कलर है आप तो खुद देख सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड लगभग दो मिनट के बाद और देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है और टेक्सचर भी कितना अच्छा आ गया है और चाशनी जो भी है कितना अच्छा फिर मेल्ट होके अच्छे से सब मिक्स हो गया है। तो बस एक बार चम्मच की मदद से या कोई कलछी की मदद से एक बार चेक कर लेंगे कि आम अच्छे से गला है या नहीं। लेकिन देखने से ही लग रहा है कि आम पूरा अच्छा पका पका दिख रहा है और पूरा सॉफ्ट है एकदम।
और बहुत अच्छी ये रेसिपी बनती है तो एक बार आप बनाइएगा तब बताइएगा कि यह कैसा बना था। और यहाँ देखिए इसे दबा कर देख लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड कितना अच्छा ये सॉफ्ट है और देखने से ही मुंह में पानी आ रहा है ना। तो चलिए फ्रेंड, आम का महीना तो आ गया है और बहुत अच्छा अभी अमियाँ भी छोटे-छोटे मिल रही हैं, तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तब चलिए अब हम गैस को बंद कर देते हैं और उसके बाद हम सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड, कच्चे आम की खट्टी मीठी लौंजी देखिए कितना अच्छा बना है। और इसे आप खटमीठी भी बोल सकते हैं। आपके यहाँ ये क्या बोलते हैं बताइएगा। और रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में शेयर करिएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करें।